सो, आप ये प्यारा सा आई मेकअप देख सकते हैं जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। इसको आज हम आपको क्रिएट करना सिखाएंगे। सबसे पहले हमने ना आईब्रोज को फिल कर लिया है, आई बेस बना लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि अपना ब्लैक जेल लाइनर लेंगे और कुछ इस तरीके से इसको हम अप्लाई करेंगे पूरी लिड पर। हम हम ना एक छोटा ब्लेंडिंग ब्रश लेंगे, बहुत बड़ा फ्लफी ब्रश नहीं लेंगे, और कुछ इस तरीके से इसको पूरी लिड पर अप्लाई कर देंगे। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। जब हम इस तरीके से कलर की ब्लेंडिंग करते हैं ना तो हमको गाइडलाइन पता रहती है कि हमें कितना ऊपर जाना है, कितना नीचे जाना है। एंड कुछ इस तरीके से हम यहाँ पर कलर को अप्लाई कर रहे हैं। अब देखो हमने क्या करना है, क्रीमी प्रोडक्ट से तो हमारी एप्लीकेशन कंप्लीट हो गई है। अब मैं यहाँ पर एक पैलेट लूँगी फॉरएवर 52 की और इसमें से एक मैं ब्राउन कलर का शेड लूँगी। आपके पास जो किट अवेलेबल है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब लिक्विड प्रोडक्ट को मैंने लॉक कर दिया है ड्राई प्रोडक्ट से कुछ इस तरीके से, यानी कि जो हमने पहले ब्लैक ब्राउन कलर लिया था उसको मैंने पाउडरी फॉर्म वाले ब्राउन कलर से लॉक कर दिया है, यानी कि ब्लेंडिंग कर दिया है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब उसका मॉइस्चर भी ख़त्म हो गया और वो फैलेगा बिल्कुल भी नहीं। अब देखिए अब हमें क्या करना है, अब हमें ना सिमर शेड लेना है। बट सिमर शेड लेने से पहले हम क्या करेंगे, एक और लाइटर कलर लेंगे और इसकी भी आउटलाइन को हम क्या करेंगे, मर्ज कर देंगे, ताकि हमें ऐसा बिल्कुल भी ना लगे कि पहले हमारी आईलिड क्लीन थी और एकदम से वहाँ पर कलर आ गया। ब्लेंडेड लुक होना चाहिए, यानी कि हम डार्क कलर को ब्लेंड करने के लिए उसी की कलर फैमिली का लाइटर कलर लेते हैं कुछ इस तरीके से। एंड आईब्रोज के मैंने बहुत सारे ट्यूटोरियल आप लोगों के साथ शेयर किए हैं एंड बीच बीच में करती भी रहती हूँ शेयर, ताकि आईब्रो शेपिंग में भी आप लोगों को कोई दिक्कत ना आए। अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ब्रश चेंज किया और ब्लेंडिंग कर दी काफ़ी अच्छे तरीके से। अब मैं लोअर लैश लाइन में क्या करूँगी, काजल अप्लाई करूँगी और काजल में यहाँ पर काफ़ी मोटा मोटा काजल लगाऊंगी। मैंने लिया है यहाँ पर आ, इंग्लॉट का मैंने यहाँ पर जेल लाइनर लिया है। अगर आपके पास जेल लाइनर नहीं है तो आप काजल का यूज़ कर सकते हो। और जेल लाइनर को लगाने का जो सबसे अच्छा तरीका है ना, वो है ब्रश की बैक साइड से आप लगा सकते हैं। अब मैं एक छोटा बुलेट ब्रश लूँगी और उसमें मैं डार्क ब्राउन कलर का आई शेडो लूँगी और साथ ही साथ में क्या कर दूंगी, इस काजल को मैं ब्लेंड कर दूंगी। इससे क्या होगा कि ये फैलेगा नहीं और चाहे ना कितना ही महंगा काजल क्यों ना हो वो फैलता ही फैलता है अगर हम उसके साथ अपनी जो टेक्निक्स होती हैं उनका यूज़ ना करें। अब हमें क्या, फिर हम एक लाइट ब्राउन कलर का आई शेडो लेके कुछ इस तरीके से यहाँ पर ब्लेंडिंग कर देंगे और इससे ना काफ़ी स्मज वाला लुक लग रहा है और बहुत ही प्यारा लग रहा है, ठीक है। अब हम अपर साइड में क्या करेंगे, जहाँ कहीं पर अगर हमें ऐसा लगता है कि प्रोडक्ट कम लगा है, प्रोडक्ट की ब्लेंडिंग अच्छे से नहीं हुई है, तो उसको पहले इक्वल कर देंगे। उसके बाद मैं फॉरएवर 52 की पैलेट में से ये वाला शेड लूँगी और कुछ इस तरीके से इसको अप्लाई कर दूंगी लिड पर, जिससे कि बहुत ही अमेजिंग लुक आएगा, बहुत ही प्यारा लुक आएगा। एंड ये ना आई मेकअप बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी नहीं है, बहुत इजी है। एंड आप सिमर देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा पिगमेंटेड है, ये देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही कम लोग होते हैं जो कि आपको अफोर्डेबल और सही चीज़ जो है सजेस्ट करते हैं। अदरवाइज़ जो हमारे हाईएस्ट ब्रांड होते हैं उनकी तो प्रोडक्ट अच्छे होते ही होते हैं, लेकिन जो बिगिनर्स होता है ना, बिगिनर्स के लिए क्या मैटर करता है कि उसको कम बजट में अच्छी चीज़ मिले, क्योंकि स्टार्टिंग में वो तो इन्वेस्ट कर रहा होता है ना इस फील्ड में, उसके पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो महंगे से महंगा प्रोडक्ट खरीदे। तो इसलिए मैं आपको हमेशा अफोर्डेबल प्रोडक्ट बताती हूँ, सिखाती हूँ कि आप किस तरीके से उनको यूज़ करें और किस तरीके से ख़रीदें। अब हम आउटर कॉर्नर पर क्या करेंगे, एक डार्क कलर का आई शेडो लेंगे और उसको अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरीके से। फॉल्स आईलैशेस भी हम यहाँ पर लगा देंगे। और ये ना मिंक आईलैशेस हैं, लैशअप की आईलैशेस हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ये कौन सी है। एंड इसके बाद मैं मस्कारा की कोटिंग करूँगी। मस्कारा मैं यूज़ करी हूँ फॉरएवर 52 का। और ये रहा हमारा फाइनल लुक। तो कितना प्यारा, कितना अमेजिंग ये लुक है। आप इसको ना ब्राइडल में भी दे सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर।